Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का Lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे सेवन्थ स्टैंडर्ड के लिए साइंस सब्जेक्ट का एक और न्यू चैप्टर, एक और बेहतरीन एंड फ्रेश चैप्टर आपके लिए शुरुआत करने जा रहे हैं दोस्तों, जिसका नाम है चैप्टर नंबर 16 Natural Resources. इसका आज हमारा पहला लेक्चर है, यानी लेक्चर नंबर 1 हम देखने वाले हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट Lecture video होने वाला है। तो फ्रेंड, जैसा कि आप लोग का डिमांड आ रहा था कि सर आगे के चैप्टर्स पढ़ाइए, दोस्तों मैं आपको बता दूं कि पिछले जितने भी चैप्टर्स थे हमने कंप्लीट कर दिए, यानी कि आप अगर गिनोगे ये हमारा साइंस के लिए तो फर्स्ट से लेके 15 तक हमने जितने भी चैप्टर्स थे सब बना दिए दोस्तों, यानी कि जो चैप्टर्स मिसिंग हो गए थे आपके बीच में वो चैप्टर्स भी हमने कंप्लीट कर दिए हैं। तो thank you so much for cooperating with us and हमने आपके लिए इतना मेहनत किया, कंटिन्यूस आपके लिए वीडियोस लेकर आए, संडे संडे को भी वीडियोस लेकर आए आपके लिए, ताकि आपका सिलेबस हम कंप्लीट कर पाए। ठीक है, तो ऑलमोस्ट 15 चैप्टर कंप्लीट हो दिया, 1 से लेकर 15 पूरा कंप्लीट है। प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हो, उसमें से जो भी चैप्टर आपको पढ़ना है आप पढ़ सकते हो। आगे से 16, 17, 18 एंड 19 सिर्फ 4 चैप्टर बचे हैं दोस्तों। एंड जैसा कि आपको पता है एक चैप्टर को कंप्लीट करने में 2 से 3 Lecture video लगते हैं, यानी कि आने वाले एक महीने के अंदर, ठीक है ना, 1 मंथ के अंदर फरवरी तक आपका पूरा का पूरा पोर्शन जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो आपके लिए एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी होगी। एंड साथ ही में मैथ्स का तो ऑलमोस्ट 95% सिलेबस कंप्लीट हो गया है, तो वो भी आपके लिए एक प्लस पॉइंट है, यानी maths and science is totally completed, ऐसा मैं बोलूंगा एक महीने के बाद। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस पर्टिकुलर चैप्टर की। और चैप्टर बहुत मजेदार है ऐसा देखा जाए तो, ठीक है। Natural Resources, पहली बात तो इसका मतलब समझते हैं हम लोग कि कोई भी चीज हमें नेचर से मिलती है और जिसका इस्तेमाल हम लोग अपने फायदे के लिए करते हैं, जिससे हम लोग पैसे कमा सकते हैं, या फिर इसका इस्तेमाल करके हम लोग अपनी जो डे टू डे एक्टिविटीज है, डे टू डे लाइफ हम लोग जो करते हैं वो अगर कर पा रहे हैं तो that is known as the resources, और नेचर से आ रहा है, that's why it is called as the natural resources. क्या क्या हो सकता है Natural Resources की बात करें, सो मेनी थिंग्स। आपका पेट्रोल, डीजल, केरोसिन, ये किससे मिलता है? हमें एक ऑयल से मिलता है जिसको बोलते हैं क्रूड ऑयल या फॉसिल फ्यूल बोला जाता है उसको। उससे हम लोग क्या करते हैं, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन करते हैं और उसको बहुत सारी चीज बनाते हैं। फिर आप देखोगे तो डायमंड, फिर आपके जितने भी मेटल्स होते हैं ना, लोखंड, aluminium, copper, there are so many types of metal. फिर मिनरल्स होते हैं सो मेनी टाइप्स के। तो ये सभी चीज कहाँ से मिलता है यार? कहीं ना कहीं जमीन से खोद के निकालते हैं हम लोग, डिगिंग करके निकालते हैं, कहीं ना कहीं से हमें मिलता है। तो वो नेचर से ही मिल रहा है, हम खुद नहीं बनाते हैं उसको, नेचर से मिल रहा है। That's why it is called as natural resources. तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो Natural Resources, पहली बात तो हमारा अर्थ का जो लिथोस्फीयर है, यानी कि जो जमीन है हमारा, उसमें बहुत सारी जो चीजें हैं वो गड़ी हुई है। क्यों गड़ी हुई है? जैसे कि आपको मैंने बताया था बहुत पहले कि हमारा अर्थ क्या था, एक पूरा लावा से बना हुआ अर्थ था पहले के टाइम पे, ठीक है ना, करोड़ों साल पहले। फिर धीरे धीरे वो ठंडा होते गया, अर्थ का जो क्रस्ट था यानी जो लेयर था वो धीरे धीरे सेटल होते गए। सेटल होने के कारण क्या हो गया कि बहुत सारे जो लावास थे वो कन्वर्ट होकर धीरे धीरे अलग अलग टाइप के मेटल्स, अलग अलग टाइप के non metals, metalloids and there are so many things जो अपने आप क्या हो गए वहां पे बनते गए। और इसीलिए हम लोग कभी भी माइनिंग करते हैं, क्योंकि आपको पता होगा कि कोई भी चीज़ हमने निकाला होता है ना Natural Resources, तो हमें खोद के निकालना पड़ता है, यानी कि कहीं ना कहीं माइनिंग्स करते हैं। आज भी आप देखोगे तो there are so many places जहां पे आज भी कंटिन्यूस माइनिंग होती है, कहीं पहाड़ खोदा जाता है, कहीं लाइक डेप्थ में खोदा जाता है। <clears throat> तो हर जगह माइनिंग्स हो रही है और वो माइनिंग्स में ही दो चीज़ मिलता है, एक तो आपको पत्थर मिल रहा है, चलो आपके कंस्ट्रक्शन करने के लिए काम आएंगे, बिल्डिंग्स बनाने के लिए काम आएंगे, लेकिन दूसरा चीज़ ये है कि माइनिंग करने के टाइम बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, सोना, सिल्वर, आपका बहुत सारे जो मेटल्स होते हैं वो मिल सकते हैं। तो there are so many things जो कि हमें मिलता है। तो क्या क्या मिल सकता है, जैसे मिनरल्स मिल सकते हैं, ओर्स मिलते हैं। ओर्स मतलब क्या होता है, मेटल्स का मिक्सचर होता है, उसमें ना गंदगी भी होती है। मेटल्स जो होते हैं, जैसे कि अगर मैं बात करूँ लोखंड, तो आप खोदोगे तो सीधा आपको प्योर लोखंड नहीं मिलता है, आपको मिलता है ओर्स, और वो ओर्स जो होता है ना वो गंदगी के फॉर्म में होता है, और जो मेटल्स जो होते हैं उसमें से उसको एक्सट्रैक्ट करके निकाला जाता है। और वो मेटल्स को जब एक्सट्रैक्ट करके हम लोग जब निकालते हैं ना दोस्तों, तो उसमें जो गंदगी होती है ना वो गंदगी को गैंगवे बोलते हैं, ये चीज़ याद रखना, ठीक है। तो वो गंदगी को क्या बोलते हैं, गैंगवे बोलते हैं। और ये सभी चीज़ क्या होता है, मिट्टी एंड अदर कुछ एलिमेंट सब मिक्सचर होता है, और उसमें से हम लोग क्या करते हैं, प्यूरिफिकेशन टेक्निक से, डिस्टिलेशन टेक्निक हो गया, फिर बहुत सारे एक्सट्रैक्शन टेक्निक्स होते हैं जो कि आप हायर स्टैंडर्ड में जाओगे तो पढ़ोगे। बहुत सारे कन्वेयर्स बेल्ट होते हैं, आयरन सेपरेटर होता है, ऐसे बहुत सारे मेथड्स होते हैं जिससे हेल्प से हम लोग एक्सट्रैक्ट करते हैं मेटल्स को और सेपरेट कर पाते हैं, करेक्ट है। फिर इसके अलावा देखोगे तो मिनरल ऑयल, जिसको हम लोग एज ए फ्यूल इस्तेमाल करते हैं, तो मिनरल ऑयल हो गया, बहुत सारे अलग फ्यूल से पत्थर, रॉक्स जो होते हैं दोस्तों, पानी हो गया, वाटर हो गया एंड अदर एलिमेंट्स जो भी हमारे लिए काम आते हैं, ये सभी के सभी चीज हम लोग क्या करते हैं, हमारे अर्थ के अंदर से खोद के निकालते हैं, ठीक है। और यही मिनरल्स एंड ओर्स की अगर मैं बात करूं, टॉपिक जो है डाल देता हूं पहले हेडिंग, ठीक है ना, minerals and ore, minerals and ores. तो मिनरल्स एंड ओर्स की बात करूं दोस्तों, तो यहाँ पे एक मुद्दे की बात यह है दोस्तों कि जितने भी चीज़ें जो होती है वो हम लोग अपने ज़मीन से ही निकालते हैं। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखना है, मतलब हमारे अर्थ क्रस्ट से ही निकलता है। और ये सभी चीज़ किससे निकलता है, बाय डूइंग माइनिंग, यानी कि अगर हम लोग माइनिंग नहीं करेंगे, ठीक है ना, खनन बोलते हैं ना खनन हिंदी में, तो खनन मतलब इसको हम लोग खोद के निकाल रहे हैं, that is known as the mining, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया। तो देर आर सम मेटल्स जिसके एग्जांपल्स आपके सिलेबस में इंक्लूडेड है, जैसे कि आप देखोगे तो सिल्वर है, कॉपर है, प्लैटिनम है, बिस्मथ है, गोल्ड है, ठीक है ना। ये सभी सभी चीज क्या होते हैं, फ्री नेचर में प्रेजेंट होते हैं। तो अगर मैं बात करूं आपका एग्जाम्पल गोल्ड, सिल्वर, ठीक है ना, फिर कॉपर, ये सभी के सभी चीज जो होते हैं ना ये प्योर फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। यानी कि आप जब खुदाई करोगे तो सोना जो है आपको प्योर फॉर्म में मिलेगा, हो सकता है कुछ मिट्टी वगैरह चिपके रहे उसके साथ, लेकिन प्योर फॉर्म में रहता है और कोई मेटल्स इसके साथ रिएक्ट नहीं करता है, ठीक है ना। ऐसा तो नहीं होगा कि गोल्ड के साथ ऑक्सीजन मिक्स होकर ऑक्सीजन गोल्ड ऑक्साइड बना दे, सिल्वर भी ऐसे अकेला मिलता है, कॉपर भी, aluminium, there are so many metal जो आपको अकेले ऐसा मिलते हैं नेचर के द्वारा। बस उसको खोद के निकालना होता है, थोड़ा सा उसको साफ सफाई करके उसको मोल्डिंग करके जैसा शेप देना चाहते हैं हम लोग वैसा दे सकते हैं। बट कुछ ऐसे भी मेटल्स होते हैं जो हमें क्या मिलते हैं, ओर्स के फॉर्म में मिलते हैं, यानी कि उसके कंपाउंड के फॉर्म में मिलते हैं, गंदगी के फॉर्म में मिलते हैं। जैसे कि बेस्ट एग्जांपल होता है आयरन। आयरन कभी भी अकेला नहीं मिलता है, लोखंड जो होता है वो हमेशा किसी न किसी के साथ में मिला जुला के मिलता है, ठीक है। और यही जो मिनरल्स होते हैं ना जिसके अंदर बहुत सारे आयरन कंटेंट होते हैं, उसी को हम लोग ओर्स बोलते हैं, ठीक है।
ये चीज़ आपको याद रखना है, ओके। और ये जो, अ, बहुत देखा जाए तो माइनिंग जो प्रोसेस होता है ना, it is very economical method कि नॉर्मली आपको एक मशीन्स लगाने होते हैं, आपको पता होगा वो जेसीबी जैसे मशीन होते हैं, ठीक है ना, एक्सकैवेटर्स बोलते हैं, तो उनके दांत होते हैं, वो जाते हैं सीधा जमीन में घुस के एंड वो सीधा निकालते हैं, एंड वो जब मिट्टी निकालते हैं तो उसमें कुछ कन्वेयर बेल्ट वगैरह लगा के वो लोग क्या करते हैं, उसको सेपरेशन करते हैं, एक्सट्रैक्शन करते हैं। तो ऐसा सो मेनी मेथड्स है, बट ये जो मेथड्स होते हैं काफ़ी चीप मेथड भी माने जाते हैं नॉर्मली, एंड बहुत सारे इसमें, अ, चीज़ें जो है क्लियर भी हो जाती है, कैरेक्टरिस्टिक्स कैसा होता है उसका, ये सभी चीज़ हमें देखने मिलता है। और बहुत सारे ऐसे चीज़ें मिलती है जिसको हम लोग सेपरेट इजीली कर पाते हैं। कोई चीज़ होता है बहुत चमकता है तो हमें तुरंत पता चल जाता है कि हाँ इसमें से ये चीज़ निकला, जैसे कि सोना, चांदी, एल्यूमिनियम, ये सब चमकने वाली चीज़ें होती है। कुछ ऐसी चीज़ होती है जो हार्ड होती है, लस्चरस होती है, किसी में साउंड आता है, यानी कि ल-, अ, सोनोरिटी का साउंड होता है। तो there are so many thing, ठीक है, जो कि आपको देखने मिलते हैं और आप सेपरेट कर पाते हो जब भी आप माइनिंग करते हो तो, ठीक है। अब यहाँ पे जो मिनरल्स है वो कैसे फॉर्म होते हैं, how are the minerals form, ये भी हम लोग को सोचने वाली बात है। तो मिनरल्स जो होते हैं ना, फॉर्म कैसे हुआ, जैसे मैं आपको बताया था कि हमारा जो अर्थ था लावा था, तो हमारे अर्थ के अंदर, क्रस्ट के अंदर क्या है, मैग्मा प्रेजेंट है, ठीक है। Magma is nothing but a type of lava you can say. तो मैग्मा प्रेजेंट है अर्थ के क्रस्ट के अंदर, और लावा जो है वो अंदर दफन है। आज भी अब देखोगे जमीन के अंदर आप खोदते जाओ खोदते जाओ, अर्थ के सेंटर की तरफ जब पहुंचेंगे ना, फॉर एग्जाम्पल ये अर्थ है तो इसमें भी लेयर्स है, अर्थ के अंदर भी लेयर्स है, तो सेंटर वाला जो पार्ट है ना इसको हम लोग कोर बोलते हैं, ठीक है ना, मेंटल एंड कोर, आपने शायद ज्योग्राफी में पढ़ा होगा। तो मेंटल एंड कोर जो होता है, तो कोर की तरफ जाओगे तो यानी कि लावा आपको बहुत ज्यादा मिलने मिलेगा, यानी कि पूरा अर्थ के अंदर तक जाओगे एकदम, क्योंकि हम अर्थ के ऊपर रहते हैं ना, यहाँ पे रहते हैं, अर्थ के अंदर नहीं रहते हम लोग, अर्थ के ऊपर रहते हैं, चारों बगल से हम लोग ऊपर रहते हैं। लेकिन जैसे जैसे हम लोग जमीन के अंदर खुदाई करेंगे और अंदर अंदर जाते जाएंगे तो लावा जो है मिलेगा। एंड वो लावा क्या होता है, धीरे धीरे कन्वर्ट होता रहता है, कभी किसी ऑक्सीजन, कभी किसी मेटल्स के साथ, कभी किसी चीज के साथ रिएक्ट होते होते वो क्या बन जाता है, बहुत सारी चीजें बन जाती है उसके अंदर, और अलग-अलग तरीके से क्रिस्टल्स फॉर्म हो जाते हैं। क्रिस्टल्स आप बोल सकते हो, कोई भी चीज हो सकता है। जैसे कि एग्जांपल्स के तौर पे बात किया जाए तो कुछ पत्थर होते हैं जिसका नाम है मैग्नेटाइट, बट ये एज ए <clears throat> कंपाउंड के तौर पे इस्तेमाल होता है। तो मैग्नेटाइट हो गया, फिर माइका हो गया, ठीक है। तो mica, magnetite, these are some elements जो कि आपके जमीन के अंदर से निकलती है, और उसका फॉर्मेशन कैसे हुआ, बिकॉज ऑफ लावा, ठीक है ना। वो ऑटोमेटिकली जमीन के अंदर फॉर्मेशन हुआ, बस हमने खुदाई किया, वो हमने निकाल लिया और हमने इसका यूजेस भी खोज लिया, क्योंकि हमारे ह्यूमन बींग्स का दिमाग सबसे ज्यादा चलता है, हम कहीं ना कहीं कुछ भी चीज का इस्तेमाल करना सीख जाते हैं, ठीक है। फिर मिनरल्स जो है और भी तरीके से फॉर्म होते हैं। तो minerals are form when solid crystals remain behind the process of evaporation. कभी कभी इवापोरेशन भी होता है, यानी कि कुछ चीज जो है बिकॉज ऑफ हीट वो इवापोरेट हो जाती है, आसमान में चली जाती है इवापोरेशन होने के बाद। तो वो जब इवापोरेशन होता है तो कुछ चीज नीचे रह जाती है। जैसे आप देखते हो समुद्र का पानी जब सूखता है तो नमक नीचे रह जाता है, पानी उड़ जाता है। तो उसी प्रकार से जमीन के अंदर से जो भी कुछ चीज जब इवापोरेट हो जाता है तो उसके अंदर कुछ क्रिस्टल्स रह जाते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर अगर बात किया जाए हेलाइट, ठीक है ना, हेलाइट नाम का क्रिस्टल रह जाता है, और एक और क्रिस्टल है जिसका नाम है गिप्सम, ठीक है। तो गिप्सम का इस्तेमाल तो आपको पता ही है, गिप्सम इज यूज फॉर जो प्लास्टर होता है ना, जब देखो हाथ में फ्रैक्चर हो जाता है तो वो व्हाइट कलर का प्लास्टर मारते हैं, तो उसमें गिप्सम भी डाला जाता है, उसका पाउडर डाला जाता है सो दैट वो कड़क हो पाए सूखने के बाद। फिर मिनरल्स और भी होते हैं, it is transfer from one form into another form. बहुत सारे ऐसे होते हैं जो पहले कुछ और फॉर्म में होते हैं, फिर उसके बाद ट्रांसफर होकर कुछ और फॉर्म में चले जाते हैं। तो ऐसे भी बहुत सारे क्या होते हैं आपके मिनरल्स प्रेजेंट होते हैं। जैसे कि बेस्ट एग्जांपल बताओ कि जो आपका डायमंड होता है, it is one of the most costliest, यानी कि सबसे ज्यादा महंगा बिकने वाला एक तरीके से कंपाउंड माना जाता है और सबसे हार्डेस्ट कंपाउंड है। लेकिन ये बनता कैसे, आप जान के चौंक जाओगे दोस्तों, ये बनता है आपके कार्बन से। कोयला समझ लो, कोयला आपने पिक्चर भी देखी होगी, ठीक है। तो कोयला जो होता है ना, कोयला कार्बन, तो उससे बनता है। तो क्या होता क्या है, कोल जो होता है कार्बन उसके अंदर प्रेजेंट होता है, लेकिन because of the tremendous pressure and temperature, जब उसके ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर दबाव आ जाता है, साथ में टेम्परेचर एक्ट करता है, तो यही जो कोयला होता है, ठीक है ना, कार्बन जो होता है उसके अंदर बहुत सारे चेंजेस आने लगते हैं, वो अपना स्ट्रक्चर को चेंज करने लगता है because of tremendous pressure and temperature, वो अपना स्ट्रक्चर चेंज कर लेता है एंड बहुत सारी चीजें उसके अंदर चेंजेस आ जाती है। तो वो इतना सारा जब चेंजेस उसके अंदर आने लगता है ना दोस्तों, तो वो अपने आप को ट्रांसफॉर्म करता है और एक टाइम ऐसा आता है, ऐसा नहीं है कि तुरंत हो जाता है, उसको सालों, दस साल, बीस साल, पचास साल भी लग जाते होंगे, क्योंकि जमाना आज से नहीं है, बहुत पहले से ही हमारी अर्थ है और बहुत पहले से ही अंदर ही अंदर अर्थ के अंदर सरफेस के अंदर बहुत सारी चीजें हो रही होगी, बट हमें दिखाई देती नहीं है, ठीक है। तो यही कार्बन बाद में कन्वर्ट हो जाता है किसके अंदर, डायमंड के अंदर, जो कि एकदम सॉलिड हार्ड सब्सटेंस है। तो आप सोच सकते हो कि एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कैसे कन्वर्ट हो गया। तो बहुत सारी चीजें हैं, जैसे कि डायमंड का एक एग्जांपल दे दिया, वैसे एक एग्जांपल है ग्राफाइट का, जो कि अगेन कार्बन से बनता है, कार्बन से ग्राफाइट भी बनता है। और ग्राफाइट क्या होता है पता है क्या, जो आपके पेंसिल के अंदर जो लीड होती है ना, पेंसिल जिससे आप लिखते हो पेंसिल, वो ब्लैक कलर का, तो वो होता है ग्राफाइट, ठीक है। तो वो भी कार्बन से ही बनता है, लेकिन सोचो कार्बन और उसके अंदर प्रॉपर्टी कितना डिफरेंट है, तो वो चीज हो गया। फिर एक और चीज है कि कुछ ऐसे लिविंग ऑर्गेनिजम्स भी होते हैं नॉर्मली, वो प्रोड्यूस करते हैं बहुत सारे इनऑर्गेनिक मटेरियल्स या फिर इनऑर्गेनिक मिनरल्स, जैसे कि कॉन्चेस शेल्स वगैरह होते हैं ना, शेल्स, ठीक है ना, शिप्स जिसको बोलते हैं, ऐसा ऐसा शिप्स होते हैं, ठीक है ना, इसमें ऐसा लाइनिंग्स लाइनिंग्स रहते हैं, ठीक है, ऐसा शिप्स होते हैं, आपने देखा होगा समुद्र के अंदर वो शेल्स मिलते हैं ना, शेल्स, तो कॉन्चेस हो गया, यानी कि शंख वगैरह होता है, शंख हम लोग फूकते हैं ना शंख, तो शंख हो गया, शेल्स हो गए, ये सभी चीज क्या होते हैं एक तरीके से एज ए मिनरल के सोर्स में इस्तेमाल होता है, और आजकल इसको डेकोरेटिव पर्पस एंड बहुत सारी चीजों में इस्तेमाल होता है। तो वो भी हमारे लाइक जमीन के अंदर से या फिर समुद्र के अंदर से निकाला जाता है खोद के, क्यों? क्योंकि इसका यूज है हमारे आने आने टाइम में, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ कि ये मिनरल्स कैसे फॉर्म होते हैं ये आपको समझ में आ गया होगा, क्या होता है ये चीज क्लियर हो गया होगा। एक और टॉपिक है, अभी क्लासिफिकेशन देख लेते हैं कि कौन कौन से टाइप के मिनरल्स होते हैं। यानी कि देखो तीन कैटेगरी होते हैं हमारे, मेटल्स और नॉन मेटल्स, तो उसमें कैसे कैटेगराइज होते हैं हमारे अलग अलग टाइप के मेटल्स, वो हम लोग थोड़ा सा नजर डाल देते हैं। तो सबसे पहले इसको मैं यहाँ पे रफ कर लेता हूं, फिर हम लोग बात करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ मिनरल्स, ठीक है ना, मिनरल्स जो होते हैं उसके कैसे क्लासिफिकेशन होते हैं उसके बारे में भी थोड़ा सा नजर डाल देंगे। ओके, तो ध्यान से देखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट होने वाला है ये सभी चीज। ओके चलो देखते हैं classification of minerals, classification of मिनरल्स। चलो नजर डालते हैं इसके ऊपर। क्लासिफिकेशन ऑफ मिनरल्स की अगर मैं बात करूं दोस्तों, यहाँ पे बेसिकली, अ, दो तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज होती है। एक होता है आपका मेटल्स, ठीक है ना, एक होता है मेटल्स एंड दूसरा जो होता है वो नॉन मेटल्स होता है, ठीक है। लेकिन इसके अलावा भी अगर मैं बात करूं, मेटल्स एंड नॉन मेटल्स के अलावा भी बात करूं, एक और ऐसा टाइप का मिनरल्स होता है जिससे हमें एनर्जी मिलती है, तो जिसको हम लोग बोलेंगे एनर्जी मिनरल्स, ठीक है। तो वो भी, अ, क्या होते हैं, कौन-कौन से होते हैं, वो भी हम लोग नजर डाल देते हैं ताकि आप लोग ये चीज याद कर पाओ। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कभी-कभी एग्जाम में पूछता है कि write down the classification of minerals, या फिर आपको ऐसा पूछेगा write down some examples of metals, minerals, non metal minerals और एनर्जी मिनरल्स, ठीक है ना। तो चलो बात करते हैं, सबसे पहले हम बात करेंगे मेटल मिनरल्स की। तो मेटल मतलब क्या होता है, जैसे आपने, अ, एक चैप्टर पढ़ा होगा मेटल्स एंड नॉन मेटल्स, उसमें आपको पता होगा कि मेटल्स की एक प्रॉपर्टी होती है कि वो हार्ड होना चाहिए, उसके पास लस्चरस प्रॉपर्टी होनी चाहिए, सोनोरस प्रॉपर्टी। तो ऐसा किसके पास होता है, बहुत सारे ऐसे चीजें जैसे कि मेटल्स की मैं बात करूं, आयरन, लोखंड हो गया, गोल्ड हो गया, ठीक है ना, सोना, सिल्वर, ठीक है ना, फिर एल्यूमिनियम, ठीक है ना, एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम, कॉपर हो गया। तो ये सभी चीज हमारे जमीन से हम लोग माइनिंग करके निकालते हैं या फिर कोई भी सोर्स से माइनिंग करके निकाला जाता है। तो ये जितने भी चीजें हैं ना, लोखंड, सोना, चांदी, एल्यूमिनियम हो गया, कॉपर हो गया, ये सभी चीज, तांबा वगैरह, ये क्या होता है हम जमीन से निकालते हैं। और ये इसके पास प्रॉपर्टी होती है मेटल्स की, और इसका इस्तेमाल भी एज ए मटेरियलिस्टिक सोर्स पे होता है, यानी मेटल्स के सोर्स पे होता है। जैसे कि लोखंड का इस्तेमाल आप करते हो बहुत सारे पिलर्स बनाने में, बहुत सारे चीज में होता है। सोना चांदी तो आपके ऑर्नामेंट्स, आभूषण जो होते हैं वो बनाने के लिए, एल्यूमिनियम वायर बनाने के लिए, कॉपर अगेन वायर बनाने के लिए, यूटेंसिल्स बनाने के लिए इस्तेमाल होते हैं। तो ये सभी चीज जो है ये क्या हो जाते हैं, एक तरीके से मेटल के मिनरल्स आ जाते हैं। और इसके अलावा अगर देखा जाए, ये बहुत सारे लोग यहाँ पे आपको नहीं बताएंगे, तो टिन होता है। तो टिन भी हमारा क्या होता है, एक तरीके से मेटल होता है जो हमें जमीन से मिलता है। फिर इसके अलावा एक और कंपाउंड है जिसका नाम है बॉक्साइट। तो बॉक्साइट क्या है, एक मेटल का ओर है, it is not a metal, लेकिन ये ओर है। और बॉक्साइट से ही, ये जो बॉक्साइट से है ना, इसी से हम लोग का मिलता है एल्यूमिनियम। यानी कि जो एल्यूमिनियम है कभी-कभी हम लोग को प्योर फॉर्म में नहीं मिलता, उसमें बॉक्साइट होता है, A L two O three, यानी कि एल्यूमिनियम ऑक्साइड होता है, उसमें ऑक्सीजन को सेपरेट कर देंगे by the process and Bayer's process होता है, जो कि आप टेंथ में पढ़ोगे कि कैसे सेपरेशन होता है। तो बॉक्साइट से आप एल्यूमिनियम जो है बना सकते हो, बना सकते हो मतलब एक्सट्रैक्ट कर सकते हो, ये चीज आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना। मैंगनीज होता है, फिर प्लैटिनम होता है, इसके अलावा, ठीक है ना, मैंगनीज ये भी एक मेटल होता है जो कि हमें मिलता है। प्लैटिनम जिसको हम लोग एक तरीके से व्हाइट गोल्ड बोलते हैं, ठीक है ना, ये भी क्या होता है, एक मेटल होता है जो कि हमें कहां से मिलता है, माइनिंग करने के दौरान ये मिलता है। तो it is also type of minerals you can say. ये सब क्या हो जाते हैं, मेटल्स के मिनरल्स है ये भी, ठीक है ना, मेटल्स के मिनरल्स है ये, मेटल मिनरल्स, और ये हो जाएगा नॉन मेटल मिनरल्स, ठीक है। और वही नॉन मेटल की कैटेगरी की बात करें तो there are so many types of minerals जो कि नॉन मेटल के कैटेगरी में आते हैं और इसका इस्तेमाल एज ए नॉन मेटल के सोर्स पे होता है। तो माइका, तो माइका क्या होता है, इट इज नथिंग बट एक ऐसा चीज होता है जिस जो आपके आयरन में इस्तेमाल होता है फॉर हीटिंग पर्पस, क्योंकि ये क्या करता है, इलेक्ट्रिसिटी को लेकर हीट प्रोड्यूस करता है। तो आपका जो प्रेस होता है ना, इलेक्ट्रिक आयरन जिससे आप प्रेस करते हो अपने कपड़े को, तो उसके अंदर माइका डला होता है। फिर सल्फर वगैरह होता है, सल्फर, ठीक है ना, सल्फर डाइऑक्साइड, सल्फर हो गया, गिप्सम हो गया, जैसे मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था गिप्सम प्लास्टर्स में इसका इस्तेमाल होता है। फिर इसके अलावा आप देखोगे तो डायमंड, मैंने अभी अभी आपको बताया। तो डायमंड क्या होता है, इट इज एक्चुअल में ना डायमंड कोई मेटल या फिर नॉन मेटल नहीं होता है, लेकिन ये बनता किससे है, कार्बन से, इसीलिए उसको नॉन मेटल के कैटेगरी में रखा गया है, ठीक है। डायमंड हो गया, फिर और भी ऐसे बहुत सारे एग्जांपल्स है। ग्रेफाइट मैंने आपको बताया था, ग्रेफाइट हो गया, ठीक है ना, पोटैश हो गया, पोटेशियम जिसको बोलते हैं। तो ये सभी चीज एक्सेट्रा डाल देता हूं यहाँ पे। ये सभी चीज क्या हो जाते हैं, हमारे नॉन मेटल्स के कैटेगरी में आ जाते हैं। That's why it is classified as a non metal minerals. और वही एनर्जी के सोर्स में बात करें तो सबसे पहले हम लोग जब खुदाई करते हैं तो दो चीज मिलता है, एक तो कोयला, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है कोयला से। पुराने जमाने में तो हर चीज कोयले से होता था, जब पेट्रोल डीजल इतने नहीं हुआ करते थे तो कोयला बहुत ज्यादा चलता था। दैट इज कोयले से ही ट्रेन चलती थी, कोयले से ही गाड़ियां चलती थी, कोयले से इंडस्ट्रीज चलती थी, थर्मल पावर प्लांट वगैरह। वैसे एक और चीज है फॉसिल फ्यूल, जो हमें मिलता है, क्रूड ऑयल भी बोल सकते हैं उसको। तो फॉसिल फ्यूल से ही हम लोग बहुत सारी जो चीजें होती है, petrol, diesel, kerosene, paraffin, wax, ये सभी चीज हम लोग किससे बनाते हैं दोस्तों, फॉसिल फ्यूल से ही डिस्टिलेशन करके बनाया जाता है, ठीक है। तो एक ही चीज से बहुत सारी चीज बनाते हैं। और इसके साथ एक और चीज होता है दोस्तों, मिनरल ऑयल बोल सकते हो आप लोग सीधा सीधा, या फिर मिनरल ऑयल के अलावा एक बहुत भारी चीज है जिसको बोलते हैं नेचुरल गैस, और इसका इस्तेमाल भी आजकल बहुत ज्यादा हो रहा है, सीएनजी वगैरह, कंप्रेस नेचुरल गैस, जिसका इस्तेमाल गाड़ी चलाने के लिए भी हो रहा है और फैक्ट्रीज में भी हो रहा है। तो बहुत सारी चीजें इसके यूजेस है जो कि आप लोग को आगे भी पढ़ने मिलेगा। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको बहुत ही इजीली समझ में आ गया होगा। तो यही था हमारा क्लासिफिकेशन ऑफ मिनरल्स, एंड उम्मीद करता हूं कि ये आपको टोटली हंड्रेड परसेंट समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों आज के लिए फिर मैं इतना ही स्टॉप करूंगा आज का लेक्चर, जिसमें हम लोग ने बहुत सारी चीज पढ़ी। पहला लेक्चर था, इसके लिए ज्यादा बड़ा नहीं बनाऊंगा, जल्दी लेकर आऊंगा आपके सामने एक और नया लेक्चर जिसमें और भी ऐसे ही इसके आगे के टॉपिक्स जो है कि और कौन से टाइप के ओर्स होते हैं, फ्यूल्स में कौन कौन से टाइप्स होते हैं, ये सभी चीज हम लोग डिस्कस करेंगे हमारे अगले लेक्चर में। तो उम्मीद करता हूं कि आज जो हमने जो टॉपिक पढ़ा है, जैसे कि क्या होता है मिनरल्स, क्या होते हैं मिनरल ऑयल्स, एंड साथ ही में कहां से एक्सट्रैक्शन होते हैं, कौन कौन से टाइप्स होते हैं, कैसे बनते हैं, एंड कौन से टाइप के क्लासिफिकेशन के मिनरल्स होते हैं, ये सभी चीज आपने पढ़ लिया आज। तो उम्मीद करता हूं कि हर एक चीज आपको क्लियर हो गया होगा। जल्द मिलते हैं हमारे अगले लेक्चर में। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों, प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। बहुत मेहनत कर रहा हूं दोस्तों आप लोग के लिए वीडियोस बनाने की। आप देख सकते हो कि लॉकडाउन से हम मेहनत कर रहे हैं, सो that बस आपका हम पोर्शन कंप्लीट करा सके और एक फ्री ऑफ कॉस्ट पूरा का पूरा सिलेबस का कंटेंट आपको फ्री में प्रोवाइड कर सके, ताकि जब आपकी मर्जी हो आप हमारा वीडियो खोल के हमारे चैनल पर जाके आप आराम से बैठ के घर पे बैठ के पढ़ाई कर सकते हो और बहुत ही अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हो। और कंसेप्चुअल नॉलेज जो मैं हमेशा बोलता हूँ, जो कि आपको आगे लेके जाएगा और आपको जिंदगी में कुछ अच्छा अचीव करवाएगा, वो जरूर से आपको करने मिलेगा। तो जरूर से ये जो मैंने मुहिम शुरू की है कि यार मेरे वजह से जो मैं क्वालिटी कंटेंट दे रहा हूँ आपको, आप पढ़ पाओ, तो वो चीज़ सक्सेसफुल हो जाए दोस्तों। तो ये चीज़ के लिए आप लोग की सपोर्ट की जरूरत है। तो बस आपको इतना ही करना है। हमारे वीडियोस जो हम डेली डालते हैं, चाहे हम लोग बोर्ड पे लेकर आए, चाहे स्क्रीन रिकॉर्डिंग पे भी लेकर आ जाते हैं कभी-कभी, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो हम लोग बार-बार पूरा पूरा नहीं लिख पाते, इसके लिए स्क्रीन पे हम लोग पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के माध्यम से आपको समझाते हैं स्क्रीन पे आके।
तो उसको भी उतना ही प्यार दीजिएगा दोस्तों। उसमें मेरा वॉइस होता है भले ही, लेकिन आपको स्क्रीन पे बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें दिखती है जो मेहनत करके मैं खुद बनाता हूँ, तो उसके लिए भी सपोर्ट चाहिए आप लोग का। एंड साथ ही में दोस्तों यहाँ पे मैं हर बार इतना ज़्यादा बोलता नहीं हूँ ये सब चीज़ के लिए, लेकिन मैं यहाँ पे आप लोग को इतना इसलिए बोल रहा हूँ कि मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोग जो है यहाँ पे पढ़ाई नहीं कर रहे हो, ठीक है ना। आप ऐसा लग रहा है कि आपको मोटिवेशन की जरूरत है, तो मैं जरूर से आपके सामने आऊँगा कभी और अच्छे से, सो that आपको मैं मोटिवेट कर पाऊँ अच्छे से। तो आज के लिए हमारा इतना ही। तो ज़्यादा से ज़्यादा ये वीडियो को शेयर करो, मैक्सिमम पीपल तक पहुंचाओ एंड उनको बोलो यार वीडियोस देखो, पूरा देखो यार, एटलीस्ट इतना मेहनत हम आपके लिए करते हैं तो आप आधा अधूरा छोड़ के चले जाओगे तो आप कुछ सीख नहीं पाओगे, ठीक है। तो भले ही आपको 10 से 15 मिनट देना होता है अपना, तो पूरे दिन में अगर आप 15 टू 20 मिनट्स अगर दे रहे हो अपना, तो बहुत कोई बड़ी बात नहीं है दोस्तों, ठीक है। तो आप 15 मिनट्स आराम से दे सकते हो। वीडियोस को पूरा देखो, कंसेप्चुअल नॉलेज गेन करो, फिर अपना खुद का भी पढ़ाई करो इसी के साथ, ठीक है दोस्तों। और आगे इसको शेयर करो, मैक्सिमम पीपल तक पहुंचाओ कि यार वीडियोस देखो, आप लोग सीखोगे, पढ़ोगे तभी सीखोगे दोस्तों, ठीक है। तो वीडियोस देखो कंटिन्यूसली। तो इसी के साथ मैं समाप्त करता हूं आज का सेशन। Like,share, Subscribe होना चाहिए फटाफट से, और मिलते हैं हमारे अगले Lecture video में, जल्द लेकर आ जाऊंगा। तब के, तब तक के लिए thank you and good bye.